तो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे एक नए वीडियो में। तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं गुड़ और आटे से बना एक बेहतरीन और हेल्दी नाश्ता आप सबके लिए। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमें चाहिएगा सबसे पहले 1 केजी आटा और करीब 200 से 250 ग्राम गुड़। तो गुड़ को हमने बारीक कर लिया है किसी बर्तन के अंदर और इसे हम 10 से 15 मिनट के लिए पानी के अंदर भिगो के रख देंगे। 200 ग्राम गुड़ है तो हमने करीब 200 ग्राम ही इसके अंदर पानी लिया है। तो सबसे पहले हम लेंगे आटा, गेहूं का थोड़ा सा मोटा आटा आपको चाहिए इसके लिए। और इसके अंदर हम डालेंगे थोड़ी सी अजवाइन, करीब आधा चम्मच, और 1 चम्मच सौंफ हल्की बारीक पिसी हुई। सबसे पहले आटे को आप अच्छी तरह से मिला लीजिए। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे 100 ग्राम सरसों का तेल। अब तेल और आटे को दोनों हाथों से अच्छी तरह से सबसे पहले मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद आपको जो गुड़ का पानी हमने बनाया था उसे थोड़ा थोड़ा डालते हुए इसे अच्छी तरह से खूब टाइट गूंथना है। ध्यान रहे आपको इसे बिल्कुल भी मुलायम नहीं रखना, जितना टाइट हो सके आप उतना टाइट इसे गूंथ ले। ये देखिए, गूंथने के बाद इसके अंदर आपको दरारें नज़र आ रही होगी, कुछ इस प्रकार का आपको आटा लगाना है। अब इसमें से आटा तोड़कर आपको इसकी छोटी छोटी पेड़ियाँ तोड़ लेनी है। जिस भी साइज़ की आप पेड़ियाँ तोड़ना चाहें उतनी छोटी या बड़ी आप पेड़ियाँ तोड़ लीजिए।
तो ये हमने सभी आटे की पेड़ियाँ तोड़कर तैयार कर ली है। अब इसे बेलने से पहले हथेली से एक बार दबा दीजिए और बेलन से एक पूरी जितने आकार में आप इसको बेल लेना है। ये देखिए, इस प्रकार से इतना पतला आपको रखना है इसे। ये नाश्ते का उपयोग आप सुबह चाय के साथ, दूध के साथ या कभी भी बच्चों के टिफ़िन के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं। ये हमने सभी पूरियाँ बेल ली हैं। तो गैस पे रख दिया हमने तेल। तेल को हल्का गुनगुना गर्म रखना है और उसके अंदर पेड़ियाँ छोड़ देनी है। जब पेड़ियाँ ऊपर आ जाए तो आपको गैस को थोड़ा सा तेज़ कर देना है। जब आपको लगे कि पेड़ियाँ एक तरफ से सिक गई हैं तो उसे आप उल्टते पलटते रहिए जब तक कि दोनों तरफ से एक समान ये ना सिक जाए। ये देखिए, हमारी गुड़ की पूरियाँ जो है सिक कर तैयार हो चुकी है और कलर भी इसके अंदर काफ़ी अच्छा आया है। हल्का बादामी कलर आपको इसके अंदर रखना है। तो ये हमने निकाल ली है और इसे तोड़ कर देखते हैं। ये बिल्कुल हाथ लगाते ही इतने सॉफ्ट और नरम मुलायम नाश्ता है कि कोई भी इसे खा सकता है। तो दोस्तों, इस प्रकार की रेसिपी देखने के लिए आप हमें